गुड मानिंग बच्चो आप सबका स्वागत है इस वीडियो में बच्चो आपकी जो टेली की वर्कशीट है वो अलग है और जो चैप्टर आपकी क्लासेज में चल रहा है वो अलग अगर आपको क्लास 10 के चैप्टर नमबर 6 की स्टार्टिंग पर नहीं है तो आप इसकी इसी चैनल पे वो भी देख सकते हैं और बच्चो आज की जो वर्कशीट है वो है आपकी धातू एवं धातू और अधातू की किसकी है धातू और अधातू की ये आपका new chapter start हुआ है तो चलिए इसके बारे में देखते हैं आप iron, aluminium आदी जैसे कुछ तत्वों से को जानते ही होंगे उनके जो भौतिक और रसाइनिक गोणों है मतलब जो उनके physical और chemical properties है उसके अधार पर उसको अलग अलग धातू और अधातू में डाला गया जितने भी आपने सुना है बच्चो चान्दी, सोना, तामबा, कॉपर, ठीक है और aluminium ये सारे क्या है इसमें से कुछ धातू अधातू है तो इनको किस अधातू और अधातू के नाम क्या है और उनको किस से संकेत किया चाता है चलिए, देखते हैं, बहुत चोटी सी easy worksheet आईए आपकी जिसमें आपको बस धातू के नाम दे गए हैं, आधातू के नाम दे गए हैं और आपको देखके बताना है कि उसके नाम कौन सा धातू है, कौन सा धातू है और उसका संकेत मतलब प्रतीक क्या है सबसे पहले है बच्चों लोहा, लोहे को हम संकेत करते हैं, यह सारे हमने यहाँ पर धातू है, और यह सारे आपके क्या है, अधातू, दूसरा है केल्शियम, सिये, सोना, एयू, एलिमीनियम, एयल, कॉपर, सीयू, लीथियम, एलाई, पोटेशियम, के, मर्करी, एच जी, ले कार्बन, फॉसफोरस, हाइडोजन, हीलिम, नाइटोजन, सलफर, ओक्सीजन, आयूटीन, ब्रोमीन और नियोन, यह सारे क्या है बच्चों धातू, और यह सभी क्या है आपके धातू, और उनके प्रतीक, अब इसके वर्कशिट कर लेते हैं, पहले है इनका नाम लिखे, त ब्रोमीन होता है, ब्र, केल्शिम है, सीए, नाइटोजन है, एन, लेड है, पीबी, चान्दी है, एजी, ठीक है, यह साब के हमने नाम दिखती है, अब आपको जो नेक्स्ट कोशन है, उसका उल्टा दे रखा है, आपको उसके प्रतीक दिए गए हैं, और उसका नाम बतान है, क्या क्या हुआ है, आपको प्रतीक दिए गए हैं, और उसका नाम लिखना है, देखते हैं, देखे, आइफ़ी होता है, बच्चो, आइरन, आइरन, एचिजी होता है, मरकरी, किसका होता है, बच्चो, मरकरी, या फिर उसको बोलते है, पारा, एउ होता है, गोल्ड, सोन O होता है ओक्सीजन सी यू होता है तामबा या फिर कॉपर तामबा या फिर कॉपर ठीक है अब उसके बाद आखरी कोशन है कि ये नीचे जो दिये गए हैं इन तत्वों को धातू और अधातू में आपको वर्गी कृत करना है आपको बताएना जो नीचे लिखा हुए वर धातू है कि अधातू देखिए बच्चो कोईला कोईला मतलब होता है कार्बन कार्बन क्या है आपका अधातू आयोडीन अधातू मरकरी क्या है आपका धातू मरकरी क्या है धातू ब्रोमीन लीथियम ये आप देखे इस सारी टेबल में मिल जाएगा ब्रोमेन लीथियम ब्रोमेन किसमें आपका आधातु में आयोडीन आधातु कार्बन आधातु ठीक है लीथियम आपका मिल लेगा आपको धातु में और क्या बच्चा ओके और मरकरी Mercury हमने बताए दिया था ये भी क्या है धातू तो आज की worksheet में बहुत छोटी और easy सी worksheet थी जिसमें हमने देखा कि धातू और अधातू कौन से हैं उनके प्रतीक क्या हैं उनको हमने उनके प्रतीक से याद किया ठीक है बच्चो याद करने का सबसे सिंपल क्या तरीका क्या है उनके प्रतीक जो मेली जितने भी धातू हो गए उनके पहले English वाले नाम क्यों पर है फॉर एक्जामपल कार्बन कार्बन को जब English में लिखते हैं बच्चो लिखेंगे C-A-R-B-O-N पहला अक्षर क्या है C तो उसका प्रतीक क्या हुआ C Phosphorus Phosphorus को हम कैसे लिखेंगे बच्चो P-H-O-S Phosphorus तो पहला क्या है इसका P Symbol क्या हुआ P Hydrogen H-Y-D Hydrogen इसका प्रतीक क्या हुआ H ठीक है Oxygen O-X-Y-G-E-N पहला लेटर O ठीक है बहुत कम ही ऐसे होते है कुछ ही ऐसे होते है बच्चो जो उनके पहले लेटर के जगा दूसरे नाम पर होते है For example जैसे की Iron Iron तो Iron को हम Ice से डिनोट नहीं करते है Iron को डिनोट करते है FV से क्योंकि उसका Latin name कुछ Ferritin करके है जिसके वज़े से उसको FV से डिनोट किया जाता है इसी के साथ आपका दो तिन आधातों में और भी है जैसे की होगा आपका Sodium Sodium को किस से डिनोट करेंगे N से ठीक है Sona Gold Gold को G से नहीं करेंगे Gold को करेंगे हम AU से Silver Silver को हम करेंगे बच्चो A G से ठीक है और Lead Lead इसको हमने किया PB से Mercury M Sona चेता लेकिन इसको हमने किया H G से तो मीलनी जो भी धातू है उनके अलग-अलग सिंबल से लेकिन जो इतने भी अधातू है वो उनके सारे First Letters से ही याद करने है ओके तो यही थी आपकी आज की छोटी सी वर्कशी बहुत इजी थी जिसमें आपने धातू हाधातू के नाम देखे उनके प्रतीक समझे Thank you so much for watching this video